Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम बाल विकास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शिक्षण विधियों पर आधारित प्रश्नों को देखेंगे। यहाँ पे हमने कुल तेरह महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने प्रश्नों को। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, भाषा का मुख्य कौशल है, यानी कि भाषा का जो मुख्य कौशल है वो क्या है आपको ये बताना है। लिखना या सुनना, पढ़ना, बोलना या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए, भाषा एक वो माध्यम जिससे अपने भावों को हम व्यक्त करते हैं और दूसरे के भावों को ग्रहण करते हैं। तो भाषा में आपका लिखना और सुनना ये दोनों आता है, क्योंकि लिख कर हम अपने भावों को व्यक्त करते हैं और किसी की बातों को सुनते हैं और उसके भावों को ग्रहण करते हैं। पढ़ना है, किसी ने अपने भावों को प्रकट किया है लिखने के माध्यम से और हम पढ़कर क्या करते हैं, उन भावों को समझते हैं। बोलना, बोलकर भी हम अपने भावों को प्रकट करते हैं और किसी के बोलने से जो हम श्रवण कार्य करते हैं उसके माध्यम से भी हम सामने वाले के भावों को समझते हैं। तो ये सब क्या आ जाता है, आपके भाषा के अंतर्गत ही आ जाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी सही होगा कि लिखना, सुनना, पढ़ना और बोलना ये सभी क्या है, भाषा के मुख्य कौशल हैं। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भाषा के मुख्य तत्व होते हैं, यानी कि भाषा किन चीज़ों को हम मिलाएं कि वो भाषा कहलाए। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन देखिए दिया है ध्वनि, संकेत, चिन्ह। ध्वनि क्या है, हम अभी मैं बोल रही हूँ तो ये भी क्या है, भाषा ही तो है जिसे आप सुन रहे हैं और समझ रहे हैं। संकेत है, जब हम सामने अगर प्रत्यक्ष रूप से कोई होता है तो उसे हम संकेत भी करते हैं, अपनी भाषा का भी प्रयोग करते हैं, साथ साथ में संकेत भी करते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हम मूक होते हुए भी कुछ संकेत कर देते हैं और सामने वाला उस चीज़ को समझ जाता है, तो ये भी आपकी भाषा के अंतर्गत आ जाता है। और एक आ है चिन्ह। देखिए, आप सड़क पे जब ट्रैवल कर, ट्रैवलिंग करते हैं तो आपने देखा होगा सिंबल बने होते हैं, वो सिंबल कुछ बोल नहीं रहा होता लेकिन एक चिन्ह बना हो और चिन्ह का जो अर्थ होता है वो आप लगा लेते हो और उसके अकॉर्डिंग अपने कार्य को करते हैं। तो ये क्या है, ये सभी भाषा के तत्व होते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि बालक को भाषा शिक्षा की शिक्षा देने का माध्यम होना चाहिए, यानी कि बालक को जब आप भाषा की शिक्षा दे रहे हैं तो किस शिक्षा माध्यम का प्रयोग करेंगे, राष्ट्रभाषा का, मातृभाषा का, द्वितीय भाषा या प्रादेशिक भाषा। तो बालक को जब भी भाषा की शिक्षा दी जानी चाहिए तो उसकी मातृभाषा में उसको एजुकेशन दी जानी। तो यहाँ से आपका ऑप्शन बी सही होगा। चौथा प्रश्न है कि मातृभाषा का अर्थ है, मातृभाषा क्या है ये आपको बताना है। परिवार की भाषा है। देखिए पहला ऑप्शन यहाँ पे हमको सही लग रहा है, लेकिन क्या होता क्या है, अगला ऑप्शन पढ़ना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये होता है कि आप जो ऑप्शन पढ़ रहे हैं वो तो सही है, लेकिन नीचे क्या ऑप्शन है इस पर भी डिपेंड करता है आपके आंसर। नीचे देखिए बी ऑप्शन दिया है कि माँ की भाषा।
और अगला पॉइंट दिया है पिता की भाषा। माँ और पिता दोनों से ही तो परिवार बनता है। तो यहाँ पे दिया है परिवार की भाषा, लेकिन होता क्या है कभी-कभी माँ अलग भाषी क्षेत्र की हो जाए और पिता अलग भाषी क्षेत्र का हो जाए और ऐसे कंडीशन में भी बच्चा भाषा सीखता है, तो वो क्या कहलाता है आपका, वो भी उसकी मातृभाषा कहलाती है। वो पिता की लैंग्वेज को भी सीखता है तो भी। तो यहाँ पे आपकी परिवार की भाषा, माँ की भाषा और पिता की भाषा, ये तीनों ही जुड़ जाएंगे इसमें। तो यहाँ से आपका ऑप्शन डी सही होगा कि उपयुक्त सभी क्या है आपकी मातृभाषा कहलाती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि मातृभाषा का उद्देश्य होता है, जो मातृभाषा दी जाती है बच्चों को, वो उसका उद्देश्य क्या होता है? मानसिक विकास करना, शारीरिक विकास करना, बौद्धिक विकास करना या फिर उपयुक्त सभी। तो मातृभाषा देने का सबसे बड़ा उद्देश्य यही होता है कि बच्चे का शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक विकास हो, इसलिए ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे मातृभाषा की प्रमुख शिक्षण विधि है, यानी कि मातृभाषा आप बच्चों को दे रहे हैं तो उसकी विधि कौन सी है? आगमन विधि है, निगमन विधि, अनुकरण विधि या उपयुक्त सभी। तो मातृभाषा बच्चे में अनुकरण विधि के माध्यम से सबसे ज़्यादा विकसित होती है, इसलिए ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है भाषा अधिगम के कारण होते हैं। भाषा अधिगम के कारण कौन से हैं आपको ये बताना है। भाषा विज्ञान, व्याकरण, भाषा कौशल या फिर उपयुक्त सभी। तो भाषा अधिगम के जो कारण है वो उपयुक्त तीनों हैं, यानी कि ए बी सी, भाषा विज्ञान, व्याकरण और भाषा कौशल। यहाँ से आपका ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रयत्न के प्रवर्तक कौन है, यानी कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रयत्न के प्रवर्तक कौन है? B S Bloom, Robert Glaser, B O Smith या आई के डेविस। तो इसका उत्तर सही है, यानी कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन प्रयत्न के प्रवर्तक डेविस हैं, ऑप्शन डी आपका सही है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न कि शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण, आगे आपको ऑप्शंस पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। ज्ञानात्मक है, भावात्मक, क्रियात्मक या फिर सभी। तो शिक्षा के उद्देश्यों का वर्गीकरण जो होता है वो ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक सभी होता है, इसलिए ऑप्शन डी सही है। आप जहाँ तक देख रहे होंगे आज के जो ये प्रश्न है इनका सभी में ज़्यादातर आंसर डी सही है, यानी कि यहाँ से केवल एक ही प्रश्न ही चार चार प्रश्न बनेंगे आपके। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है स्थूल से सूक्ष्म की ओर शिक्षण सूत्र पालन किस विधि से स्पष्ट की जाती है, यानी कि आप यहाँ पे देखिए सूक्ष्म से स्थूल की ओर जो शिक्षण सूत्र है, इस शिक्षण सूत्र को आप किस विधि से प्रयोग करते हैं आपको ये बताना है। आगमन विधि, निगमन विधि, प्रदर्शन विधि या प्रोजेक्ट विधि। तो सूक्ष्म से स्थूल की ओर जो शिक्षण सूत्र है इसका हम निगमन विधि से प्रयोग करते हैं, तो ऑप्शन बी आपका सही है। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न यहाँ पे, प्रयोगशाला में कार्य करते समय विद्यार्थी किस विधि का अनुकरण करता है? आगमन विधि, निगमन विधि, प्रदर्शन विधि या फिर प्रोजेक्ट विधि। तो प्रयोगशाला में बच्चा आगमन विधि का प्रयोग करता है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, आज की वीडियो का ये लास्ट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए कौन सी विधि आपकी दृष्टि में उत्तम होगी? किस बात बच्चे की बात की जा रही है जो प्राथमिक कक्षाओं में है, ऐसे बच्चों बच्चों के लिए बात की जा रही है, तो व्याख्यान विधि ज़्यादा उपयुक्त होगी या फिर समस्या समाधान विधि, आगमन विधि या निगमन विधि। तो जब भी प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों को एजुकेशन देने की, शिक्षा देने की बात आए, तो जहाँ तक आप ये क्लियर समझ ली कि वहाँ पे आगमन विधि ही यूज़ होती है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही होगा। तो फ्रेंड्स, आज के ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपको कैसे लगे एक बार कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।